Hello friends, welcome to my YouTube channel. पेट के गैस के कारण होता है सिर दर्द। यदि आपको पेट में गैस बनने की समस्या है, कब्ज है, एसिडिटी है और इसके वजह से आपका सिर में काफ़ी तेज़ी से दर्द हो जाता है, तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही पावरफुल और घरेलू उपाय शेयर करने वाली हूँ, जिससे आप आसानी से इन सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। वो भी बहुत ही ईजी और आसान है इसे करना। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम खान पान में गलत कर देते हैं, ज़्यादा तेल ऑयली चीज़ खा लेते हैं, यानी कि ज़्यादा तेल पक हम खा लेते हैं तो हमारा पेट में गैस बन जाता है, कब्ज होती है, एसिडिटी होती है, खट्टे डकारें आने लगती है और पेट अच्छी तरीके से साफ़ नहीं होता है, तो हमारा मन अच्छा नहीं रहता और इसके कारण हमें सिर में दर्द होने लगता है, जो काफ़ी परेशानी होती है और काफ़ी परेशानियों का सामना करना भी पड़ता है। क्योंकि जब हमारा पेट अच्छी तरीके से साफ़ नहीं रहेगा तो दिन भर आपका शरीर पूरा भारी सा भारी लगेगा और आपको सिर दर्द होने की समस्या भी बढ़ जाएगी। और साथ ही साथ आपको शरीर में, बदन में ऐंठन, दर्द, काफ़ी परेशानी होती है, बहुत सारी समस्या हो जाती है। जब हमें पेट अच्छी तरीके से साफ़ नहीं होता हमारा तो बहुत सारी बीमारी होने की संभावना हो जाती है। सिर दर्द तो आम बात है, क्योंकि जब पेट में गैस बनेगा तो इसकी वजह से सिर दर्द हो ही जाता है, क्योंकि पेट हमारा अच्छी तरीके से साफ़ नहीं होता है और हमारा शरीर भारी भारी जैसा लगता है, हमें कोई काम करने की इच्छा नहीं होती है, साथ ही साथ सिर दर्द भी रहता है, तो हमें बहुत परेशानी होती है। तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही बेहतरीन नुस्खा लेकर आई हूँ, जिससे यदि आप ट्राई करते हैं तो यकीन मानिए आपको जो पेट में गैस बन रहा है वो भी दूर होगा और सिर दर्द की समस्या को जड़ से ख़त्म करता है। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके। यहाँ पे है आपको काला यानी कि नमक, काला नमक सभी का आसानी से किचन में उपलब्ध होता है। यहाँ पे आपको लेना है जो है काला नमक, आसानी से किचन में उपलब्ध होगा, तो हमें ज़्यादा काला नमक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मात्र हमें चुटकी भर काला नमक लेना है। आप चाहे तो थोड़ी सी ज़्यादा ले सकते हैं, यानी कि दो चुटकी, दो चुटकी हमें काला नमक लेना है और हमें लेना है एक गिलास पानी। ध्यान रखें पानी आपको बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए, पानी हल्का गुनगुना होना चाहिए, हमें ठंडा पानी की ज़रूरत नहीं है, पानी थोड़ी सी गुनगुना होना चाहिए। और उसमें हम दो से तीन लवंग को अच्छी तरीके से बारीक पीस कर पाउडर बनाकर उसमें डालेंगे और तीनों को अच्छी तरीके से मिला देंगे और एक मिनट तक ढक कर रखेंगे ताकि जो लवण और नमक का असर है पानी में अच्छी तरीके से मिल सके। उसके बाद आप इसे पी सकते हैं। यदि आप ऐसा दिन में दो बार करते हैं तो यकीन मानिए आपको पेट में जो गैस की समस्या हो गई है बहुत जल्दी दूर होगी, एसिडिटी दूर होगी, पेट अच्छी तरीके से साफ़ होगी और आपको सिर दर्द की समस्या से भी छुटकारा मिलेगा। आप चाहे तो सुबह भी ले सकते हैं और रात में खाना खाने के पहले भी ले सकते हैं या खाना खाने के बाद भी। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। तो आप इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं, सिर दर्द की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें। नमस्कार।